Hello friends, I am AU Sir and today we are going to discuss about drug distribution. हम सभी को पता है कि PHARMACOKINETICS क्या है, study of ADME, absorption, distribution, metabolism and excretion of drug. So we have discussed till absorption and today we are going to discuss about drug distribution. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये मान लीजिए कोई भी ह्यूमन बीइंग है, ये है इसका फूड पाइप, ये है इसका स्टमक, ये है इसकी इंटेस्टिनल वॉल। तो अब देखिए क्या होता है, एब्जॉर्प्शन तक क्या हुआ था, ड्रग मूव कर गया था इंटेस्टिनल वॉल से सर्कुलेशन में। अब सर्कुलेशन में जाने के बाद क्या होगा, जब यहाँ से ड्रग आ जाएगा आपका सर्कुलेशन में, यहाँ पे आपका ब्लड है और मान लीजिए यहाँ पर ड्रग आ गया, ऊपर से ट्रेवल करते हुए यहाँ से इस पॉइंट पर आ गया, इसका एब्जॉर्प्शन हो चुका है, ठीक है। अब क्या होगा, DISTRIBUTION का क्या मतलब है, डिस्ट्रीब्यूट होना ड्रग का अलग-अलग ऑर्गन्स में। ड्रग किस तरीके से अलग-अलग ऑर्गन्स में जाता है। अब यहाँ से ये देखिए जाएगा लिवर में, तो एक ऑर्गन में जाके ये डिस्ट्रीब्यूट हुआ वेरियस टिश्यूज में। फिर इसके बाद लिवर से और ज़्यादा जो वेन्स वगैरह निकलेंगी यहाँ से, ब्लड वेसल्स। अब मान लीजिए किसी और ऑर्गन में गया ये, ये थी किडनी, तो किडनी में गया, फिल्टर हुआ वहाँ से। तो ऐसे करके अलग-अलग ऑर्गन्स के जो टिश्यूज होते हैं वहाँ पर ड्रग का पहुँचना ड्रग DISTRIBUTION कहलाता है। और इसको डिटरमाइन कैसे करते हैं, एक हाइपोथेटिकल पैरामीटर होता है Vd, Vd जिसे हम बोलते हैं Volume of Distribution। एक नया टर्म निकल के आ गया। अब क्वेश्चन आता है हमारे मन में कि भाई Volume of Distribution क्या है। तो Vd Volume of Distribution या फिर इसे बोलते हैं अपेरेंट Volume of Distribution, ये एक ऐसा पैरामीटर है जिसके थ्रू हम पता कर सकते हैं कि कितना वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूट हो गया ड्रग का। एग्जैक्टली नहीं करते, एक अनुमान लग जाता है कि ड्रग है कितने वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड है ऑर्गन्स में। इसका एक फॉर्मूला भी होता है, वो हम आगे जाके पढ़ेंगे। तो बेसिकली आज हमने समझ लिया कि DISTRIBUTION क्या है, एब्जॉर्प्शन क्या था, movement of drug from intestinal lumen to blood vessel lumen. And what is DISTRIBUTION? It is the movement of drug from circulation to various organs and tissues. ये हमने समझ लिया इसकी डेफिनेशन के बारे में ड्रग DISTRIBUTION की। अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं factors on which DISTRIBUTION of drug depends, यानी कि जो टिश्यूज में ड्रग हमारा डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। इसमें पहला फैक्टर आपका आ जाता है वो है PPB, पीपीबी क्या है? Plasma protein binding. Plasma protein binding. अब मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं Plasma Protein Binding होता क्या है। मान लीजिए ये है बॉडी का जनरल सर्कुलेशन, पूरी बॉडी का सर्कुलेशन ये है मान लो, और यहाँ पे है तुम्हारे ये ब्लड, यहाँ पे पूरा सर्कुलेशन में। तो अब क्या है, अब ड्रग होगा डिस्ट्रीब्यूट। मान लेते हैं यहाँ पे कोई भी ऑर्गन है, ये आपका ऑर्गन है, अब ड्रग को यहाँ पे पहुँचना है आपका ब्लड में से। ये आपका ड्रग है, कोई भी गोली है, टैबलेट, इसे यहाँ पे जाना है। तो अब देखिए क्या होता है, जब ये ड्रग इधर जाएगा ऑर्गन में तो फिर क्या होगा, एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन के बारे में मैंने आपको बता दिया, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन क्रॉस करना चाहिए। लेकिन अब आपको सोचना पड़ेगा कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ होती हैं जिसकी वजह से ये ड्रग ऑर्गन्स तक, टिश्यूज़ तक ना पहुंच पाए। तो देखिए पहले क्या ये ड्रग ट्रेवल कर रहा है, अगर ड्रग का साइज़ बहुत बड़ा हुआ है तो ड्रग मूव नहीं कर पाएगा। लेकिन अब आप लोग बोले हैं कि मैंने बताया था स्टार्टिंग में ड्रग हम वही बनाते हैं जो बॉडी बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर सके, जिसका साइज़ छोटा हो। तो अब साइज़ कैसे बड़ा हो जाएगा? मैंने आप लोगों को पहले भी समझाया। मान लो ये है ड्रग, इसका साइज़ इतना है कि ये बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर सकता है आसानी से। लेकिन हमारे ब्लड में क्या होता है, बहुत सारी प्लाज्मा प्रोटीन्स होती हैं जो कि घूम रही होती हैं, एल्यूमिन हो गया और दूसरी प्रोटीन्स हो गई, ग्लोबुलिन्स हो गई। तो क्या होता है, मान लो कोई प्रोटीन है, ये कोई भी प्रोटीन है, एल्यूमिन, ये इसके साथ बाइंड कर गया। अब प्रोटीन के साथ बाइंड कर गया ये ड्रग, इसका साइज हो गया बड़ा। अब ये बिहेव करेगा, एक्ट करेगा एक बड़े ड्रग की तरह, एक बड़े मॉलिक्यूल की तरह। तो अब आसानी से ये बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएगा। तो अब ये जो बाइंडिंग हो गई ड्रग की Plasma Protein के साथ, इसी को हम बोलते हैं Plasma Protein Binding. तो अब आप लोगों को एक चीज़ समझ में आ गई होगी, जितनी ज़्यादा Plasma Protein Binding होगी ड्रग की, उतने ही कम उसका एपेरेंट Volume of Distribution होगा, उतना ही कम ड्रग डिस्ट्रीब्यूट हो पाएगा। तो पीपीबी अगर हाई है किसी भी ड्रग की, बाइंडिंग कैपेसिटी हाई है, ड्रग प्रोटीन से बाइंड करने की, तो फिर उसका Vd क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और Vd क्या है, यही डिफाइन करता है हमारे DISTRIBUTION को। तो इस फैक्टर पर कैसे डिपेंड हो गया, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया Plasma Protein Binding के। तो हमारे जितने भी एसिडिक ड्रग्स होते हैं वो एक प्रोटीन होती है ब्लड में एल्ब्यूमिन नाम की, उसके साथ बाइंड करते हैं। इसे इधर लिख देता हूँ, acidic drug generally binds with albumin. अब एसिड है तो बेस के साथ ही वो बाइंड करेगा, तो ये एक एसिडिक ड्रग हो गया। एल्ब्यूमिन क्या होती है, एक बेसिक नेचर की प्रोटीन है जो कि ब्लड में पाई जाती है प्लाज्मा में। और अगर ड्रग बेसिक है तो कौन सी प्रोटीन होती है जिनके साथ बाइंड कर सकता है, तो एसिडिक ग्लाइकोप्रोटीन्स होती हैं जनरली जिसके साथ बाइंड करते हैं वो होती है अल्फा वन। लेकिन, लेकिन ये और भी होती हैं, अल्फा बीटा गामा ऐसे करके एसिडिक ग्लाइकोप्रोटीन्स के साथ बेसिक ड्रग्स हमारे बाइंड करते हैं। एसिडिक ड्रग्स किसके साथ करते हैं, एल्ब्यूमिन के साथ। और इन प्रोटीन्स के साथ बाइंड करने के बाद वो ऐसे बिहेव करने लगते हैं जैसे कि उनका साइज बहुत बड़ा है, वो बड़े मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करने लगते हैं ऐसे। जैसे अभी मुझे कपड़े पहना दो ऐसे तो मैं मोटा सा लगने लगूंगा, तो फिर मैं सोचूंगा मैं बहुत ही वो हो गया। तो ये वो वाली वो होती है। एक्चुअल में ड्रग का साइज छोटा है, लेकिन Plasma Protein के साथ बाइंड होने के बाद वो बड़े मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करने लगे, ड्रग को लगने लगा कि वो एक बड़ा मॉलिक्यूल है, फिर वो बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाते आसानी से। तो Plasma Protein Binding की बात चल रही है, तो कुछ एग्जाम्पल हैं ये जो ड्रग्स के लिखे हुए हैं जिनकी Plasma Protein Binding हाई होती है, और किसी ड्रग की जितनी ज़्यादा Plasma Protein Binding होगी वो इतना कम डिस्ट्रीब्यूट होगा, उतना कम टिश्यूज में पहुंचेगा, तो उतना ज़्यादा लॉन्ग एक्टिंग हो जाते हैं ड्रग्स। लॉन्ग एक्टिंग का क्या मतलब होता है, ज़्यादा देर तक रहते हैं। अगर कोई ड्रग है सर्कुलेशन में रह रहा है बहुत देर तक, ऑर्गन्स में नहीं पहुंच पा रहा है, तो उसका एक्शन हमें ज़्यादा देर तक देखने को मिल सकता है। जितना ड्रग्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा हमारा टिश्यूज में पहुंच जाएगा, उसी का आगे मेटाबॉलिज्म होगा, नहीं तो ड्रग का मेटाबॉलिज्म नहीं होगा। तो ये इसकी इंपॉर्टेंस है, clinical importance Plasma Protein Binding की। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, बेंजोडाइजेपिन्स, क्लोरप्रोपामाइड, टॉलब्यूटामाइड। आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। आगे एक और पैरामीटर है जिसे हम समझते हैं, वो है Dialysis. अब बात करते हैं Dialysis की। तो हमारी किडनी का बेसिकली क्या फंक्शन है, हमारे ब्लड को फिल्टर करना। ब्लड को फिल्टर कैसे करती है हमारी किडनी? जितना भी हमारा जो ब्लड में वेस्ट मटेरियल है, मेटाबॉलिज्म वगैरह जो होता रहता है ड्रग का, तो जो भी वेस्ट मटेरियल है उसे फिल्टर कर देती है एक तरीके से। जो हमारा नेफ्रॉन्स होता है ब्लड को, तो जब फिल्टर कर देती है हमारी किडनी, उस केस में क्या होता है, अच्छे से बाकी चीज़ें होती हैं वो फिल्टर हो जाती हैं और बाहर निकल जाती हैं हमारी यूरिन के थ्रू। लेकिन जब यही फंक्शन होता है, किडनी किसी की अच्छे से काम नहीं कर रही होती है, तो फिर क्या होता है, उसमें हमें आर्टिफिशियल बाहर से देना पड़ता है। ये जो फिल्ट्रेशन का फंक्शन है ये बाहर से करवाना पड़ता है मशीन के थ्रू। जो किडनी का काम है वो बाहर मशीन करती है, इसी को हम बोलते हैं Dialysis. इसमें क्या होता है, मान लीजिए ये कोई भी इंसान है, ये हम यहाँ से लेते हैं, इसके यहाँ पे लगाते हैं, इसका ये ब्लड होता है और यहाँ पे एक हमारा अपैरेटस अटैच होता है जो कि मशीन यहाँ पे फिल्टर करेगी इसके जो, जो भी है ब्लड को, और फिर वापस जो भी इसका जो ब्लड आ रहा होता है ये कलेक्ट करके वापस इसकी बॉडी में डाल दिया जाता है यहाँ से। तो ये काम होता है Dialysis में। लेकिन जब किसी ड्रग की Plasma Protein Binding हाई होगी, यानी कि वो जो भी हमारे ब्लड में प्लाज्मा में जो प्रेजेंट प्रोटीन्स हैं ऑलरेडी उनके साथ बाइंडिंग करने की कैपेसिटी ज़्यादा होगी, तो ड्रग कैसे बिहेव करेगा, बड़े मॉलिक्यूल की तरह। जब बड़े मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करेगा तो फिर क्या होगा, जब Dialysis की अगर केस है किसी में और हम कर रहे हैं, तो Dialysis में क्या होता है ना, ये जो अपैरेटस है ये खाली ब्लड को जो फिल्टर करता है, उसकी जो प्रोटीन्स होती हैं उसे फिल्टर नहीं करता। प्रोटीन्स Dialysis के थ्रू ये फिल्टर नहीं होती हैं, लेकिन प्रोटीन के साथ बाइंड करके ड्रग कैसे बिहेव कर रहा है, बड़े मॉलिक्यूल की तरह, प्रोटीन की तरह, तो Dialysis में वो फिल्टर हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो अब ऐसे केस में क्या होगा, किसी भी ड्रग की पॉइजनिंग हो गई, ज़रूरत से ज़्यादा ड्रग चला गया बॉडी के अंदर, वो मेटाबॉलाइज नहीं हो पाया, उससे ज़्यादा चला गया, सर्कुलेशन में ब्लड प्रेजेंट है। अब किसी ड्रग की हो गई पॉइजनिंग, पॉइजनिंग के केस में क्या होता है, अब हमें ब्लड को कैसे भी करके एलिमिनेट करना है, उसे बाहर निकालना है। लेकिन अगर किसी ड्रग की पॉइजनिंग हुई और साथ में उसकी Plasma Protein Binding हाई है, उस केस में क्या होगा, Dialysis affective नहीं होगी। बाकी अगर किसी ड्रग की होती है तो हम सिंपली Dialysis करके उस ड्रग को बाहर निकालेंगे और वो जितनी भी ज़रूरत से ज़्यादा होगा वो बाहर निकल जाएगा। लेकिन जिसकी ड्रग की Plasma Protein Binding हाई होगी वो बड़े मॉलिक्यूल की तरह बिहेव करेगा और जो हमारी Dialysis का जो अपैरेटस है वो प्रोटीन्स को फिल्टर नहीं करता, तो वो ड्रग का भी फिल्टर नहीं हो पाएगा। तो पहली चीज़ हमें जो निकल के आ गई clinical importance, dialysis is not effective in drugs with high PPV. Dialysis is not effective in drugs which have high plasma protein binding. ये एक पॉइंट निकल के आ गया हमारा। Dialysis के साथ एक और केस के एक और प्रॉब्लम है, मान लो किसी भी ड्रग का जो है Volume of Distribution हाई है, यानी कि जो टिश्यूज में वो चला गया उसका कैपेसिटी ज़्यादा है, टिश्यूज में वो बहुत आसानी से जा रहा है। अपेरेंट Volume of Distribution अगर किसी ड्रग का हाई है, इसका मतलब क्या हुआ, ड्रग टिश्यूज में ज़्यादा जा रहा है, सारा ड्रग टिश्यूज में चला गया तो जनरल जो सर्कुलेशन होगा बॉडी का उसमें प्रेजेंट तो रहेगा ही नहीं। ब्लड गया हमारा इंटेस्टाइन वगैरह से होते हुए हमारे जनरल सर्कुलेशन में, अब टिश्यूज में डिस्ट्रीब्यूट आने की बारी आई तो किसी भी ड्रग का अपेरेंट Volume of Distribution अगर हाई है तो ड्रग कहाँ चला जाएगा, टिश्यूज में, सर्कुलेशन में प्रेजेंट नहीं होगा। लेकिन Dialysis में हम क्या कर रहे हैं, जो सर्कुलेशन में ब्लड प्रेजेंट है उसे फिल्टर करते हैं। तो एक और पॉइंट निकल के आ गया, जिन ड्रग्स का Vd ज़्यादा होगा उस केस में Dialysis ज़्यादा अफेक्टिव नहीं होगी, क्योंकि Dialysis से तो वही ड्रग हम फिल्टर कर सकते हैं जो कि प्रेजेंट है हमारे किसमें, ब्लड में। तो जिन ड्रग्स का Volume of Distribution लो है, यानी कि ज़्यादा प्लाज्मा में ज़्यादा है वो टिश्यूज़ के अंदर कम है, वो आसानी से Dialysis के थ्रू फिल्टर हो जाएंगे। तो low Vd and low PPV, plasma protein binding अगर किसी ड्रग की है तो वो Dialysis के लिए एक आइडियल कैंडिडेट होगा। अब Dialysis के बारे में मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई कि जिन ड्रग्स की Plasma Protein Binding हाई होगी वो बड़े मॉलिक्यूल की तरह एक्ट करेंगे और आसानी से Dialysis के थ्रू फिल्टर नहीं हो पाएंगे, और क्योंकि Dialysis प्रोटीन्स को फिल्टर नहीं करती। इसके कुछ एग्जाम्पल हो जाते हैं जैसे कि डाइजीपेम। अगला एक पॉइंट मैंने जो आपको बताया वो बताया जिन ड्रग्स का Volume of Distribution हाई होगा, यानी कि वो टिश्यूज में ज़्यादा प्रेजेंट होंगे और प्लाज्मा में कम होंगे, तो उनमें भी Dialysis अफेक्टिव नहीं होगी, क्योंकि Dialysis क्या करती है, ब्लड को फिल्टर करती है, ब्लड में ड्रग्स ज़्यादा प्रेजेंट है ही नहीं, तो आसानी से उसमें अफेक्टिव नहीं होगी। ऐसे ड्रग्स हो जाते हैं कुछ जिनका Volume of Distribution हाई होता है, जैसे डिजॉक्सिन, प्रोप्रेनोलोल। तो ऐसे ही कुछ ड्रग्स हैं जिनमें Vd यानी कि अपेरेंट Volume of Distribution और Plasma Protein Binding दोनों पैरामीटर्स कम होंगे, वो आसानी से Dialysis के थ्रू वो हो जाएगा फिल्टर। ऐसा ड्रग कौन से होते हैं, सैलिसाइलेट्स इसमें आ जाते हैं।
तो Dialysis अब किन किन ड्रग्स की पॉइजनिंग में अफेक्टिव नहीं होगी, जिनकी PPB हाई होगी, Plasma Protein Binding और Volume of Distribution हाई होगा। तो ऐसे ड्रग्स ये हैं कुछ एग्जाम्पल उनके। इसका एक निमोनिक है अवॉइड Dialysis, मतलब ऐसे ड्रग्स जो Dialysis को अवॉइड करते हैं। एम्फेटामीन ए से हो गया, बी से वेरापामिल, ऑर्गेनोफॉस्फेट, ओपियोइड्स और बाकी ये जितने भी ड्रग्स हैं इसे आप चाहें तो याद करने का ये तरीका है इनका निमोनिक, बाकी मैंने आपको बता ही दिया है। तो पहला फैक्टर हमने डिस्कस कर लिया जिन पर डिपेंड करता है हमारा Volume of Distribution. अब अगला फैक्टर जो है वो है Blood Flow, यानी कि Volume of Distribution कैसे डिपेंड करेगा Blood Flow पे। जहाँ जहाँ ब्लड की सप्लाई ज़्यादा होगी जिन ऑर्गन्स में, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे चांसेस ज़्यादा होंगे ड्रग के टिश्यूज़ में मूव करने के। तो जितना ज़्यादा Blood Flow होगा उतना ज़्यादा क्या होगा ड्रग का DISTRIBUTION। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है Blood Flow के DISTRIBUTION जो है। ऐसे कौन से ऑर्गन्स हैं जहाँ पे Blood Flow ज़्यादा होता है? इसमें आपके आ जाते हैं ब्रेन। चलो बनाते हैं थोड़ा सा ब्रेन। ये आपका ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन, आपका हार्ट हो गया, चलो हार्ट भी बनाते हैं, आपकी किडनीज हो गई, ये कैसी किडनी है, आपकी किडनीज हो गई। तो ये कुछ ऑर्गन्स हैं जहाँ पे क्या है Blood Flow क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे क्या होगा, इनमें Volume of Distribution भी हाई होगा। अब ऐसे कौन से ऑर्गन्स हो गए जिनमें Blood Flow कम होती है, जैसे कि आपकी स्किन हो गई, आपकी स्किन हो गई, एडिपोज टिश्यूज हो गए, ये हैं आपके ब्रेन, हार्ट, किडनी, इधर है स्किन, इनमें क्या होगा, कम होगी ब्लड सप्लाई, स्किन और एडिपोज टिश्यूज, तो इनमें क्या होगी, कम होगी, तो इनमें Vd भी कम होगी। तो एडिपोज टिश्यूज़ वगैरह में और आपकी स्किन में ब्लड सप्लाई कम होगी तो Volume of Distribution कम होगा। और जिन ऑर्गन्स में ब्लड सप्लाई, Blood Flow ज़्यादा है, ब्रेन, हार्ट, किडनी, तो यहाँ पे ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट होगा, Volume of Distribution ज़्यादा होगा। तो हमने दो फैक्टर वो कर लिए डिस्कस, पहला था Plasma Protein Binding और दूसरा था Blood Flow. आगे बढ़ते हैं तीसरे फैक्टर्स की तरफ। इसमें हम डिस्कस करेंगे Barriers के बारे में। अब Barriers के बारे में डिस्कस करते हैं। इसमें आपका पहला आ जाता है blood brain barrier. Blood brain barrier तो ये क्या होता है, थोड़ा सा समझते हैं इसे। मान लो ये है आपका ब्रेन, ठीक है, ये जो भी चीज़ है हाइपोथेटिकली मान लेते हैं ये है एक ब्लड वेसल, इसके बगल में ब्रेन के। तो जो भी चीज़ आ रही है हमारी ब्लड वेसल से डायरेक्टली ब्लड में एंटर नहीं कर सकती। ब्लड में एक दीवार की तरह होती है, यहाँ पे एक दीवार होती है जैसे कि ये है, इसे हम बोलते हैं ब्लड ब्रेन बैरियर। ये कुछ जो specific water soluble small drugs जो होते हैं उन्हीं को पास करने देती है, कुछ स्पेसिफिक ड्रग्स को और मॉलिक्यूल्स को, और बाकी चीज़ों को बाहर वापस भेज देती है ब्लड में। तो सारी चीज़ें जो ब्लड में होती हैं आसानी से जो बाकी ऑर्गन्स में जा सकती हैं, तो ब्रेन के अंदर नहीं जा सकती। ब्रेन बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है, तो यहाँ पे चीज़ों को बहुत ही सेलेक्टिवली ब्रेन को अंदर लेना पड़ेगा। सारी चीज़ें चली जाएंगी तो बहुत से नुकसान हो सकते हैं, बहुत से साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो ये बॉडी ने क्या बनाया, एक बैरियर बना दिया। ये टोल नाके वाले हैं जो कि रोक देते हैं टोल पे, हाँ भाई साइज़ बताओ अपना मॉलिक्यूल का, कितना साइज़ है, वाटर सॉल्यूबल हो लिपिड सॉल्यूबल हो, आसानी से मेम्ब्रेन क्रॉस कर पाओगे, इतना कम साइज़ है, नहीं है तो वापस भाग जाओ, बड़ा साइज़ है तो। तो इस तरीके से ये बैरियर का काम करते हैं, गार्ड का काम करता है blood brain barrier. Actually blood brain barrier होता क्या है, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि जो एंडोथेलियल सेल्स होते हैं हमारे, दूसरी जगह बॉडी में कुछ होते हैं जिनके बीच में गैप वगैरह होते हैं बॉडी में दूसरी जगह, लेकिन यही जब ब्रेन की बारी आती है तो ये बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं ऐसे करके, आसानी से इनसे कोई भी चीज़ पास नहीं कर पाती। कोई स्पेसिफिक चीज़ें ही होंगी जो मॉलिक्यूल्स ही होंगे जो आसानी से यहाँ से क्रॉस कर पाएंगे। तो ये होता है ब्लड ब्रेन बैरियर। लेकिन अब आप लोगों को दिख भी रहा होगा, मैंने सब पार्ट में नहीं बताया ब्रेन के, कहीं है खाली, वहीं पे खाली ब्लड ब्रेन बैरियर बनाया है। तो एग्जैक्टली इसी प्रकार सारा जो हमारा ब्रेन है वहाँ पर प्रेजेंट नहीं होता, कुछ पार्ट्स होते हैं जहाँ पर ब्लड ब्रेन बैरियर एब्सेंट होता है, वहाँ पर ड्रग आसानी से जा सकता है। तो अब बात करते हैं ऐसी कौन सी जगह है ब्रेन के अंदर जहाँ पर ब्लड ब्रेन बैरियर एब्सेंट होता है। ब्लड ब्रेन बैरियर जहाँ पे एब्सेंट होता है इन्हें हम बोलते हैं सर्कमवेंट्रिकुलर ऑर्गन्स। यहाँ लिख भी देता हूँ, area of brain where blood brain barrier is absent. तो इनको बोलते हैं सर्कमवेंट्रिकुलर ऑर्गन्स। इनमें कौन कौन से आ जाते हैं? पोस्टीरियर पिट्यूटरी, हमारी जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उसका पोस्टीरियर वाला पार्ट जो हाइपोथैलेमस के नीचे लटका हुआ होता है, एरिया पोस्ट्रीमा, ऑर्गेनम वेस्कुलोसम और सीटीजेड। इनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है सीटीजेड। इसकी क्या फुल फॉर्म होती है? कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन। तो ये क्या है? सीटीजेड क्या है? कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन। ये किसमें इन्वॉल्व होता है पार्ट हमारा? नोजिया और वॉमिटिंग में, इन्वॉल्व इन नोजिया वॉमिटिंग। तो अब आप आसानी से समझ पा रहे होंगे कि ज़्यादातर दवाइयों का नोजिया वॉमिटिंग क्यों साइड इफेक्ट्स होता है। उसमें वो कहाँ पर चली जाती हैं? ब्लड में आने के बाद सीटीजेड वाले पार्ट को जाके यहाँ पे स्टिमुलेट कर देती हैं इसे, क्योंकि आसानी से यहाँ पर ब्लड ब्रेन बैरियर प्रेजेंट नहीं होता तो आसानी से क्रॉस कर जाती हैं और इस पार्ट पे जाके एक्शन दिखा देती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, नोजिया वॉमिटिंग साइड इफेक्ट्स आ जाते हैं। सारी दवाइयों के मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट्स होते हैं ये नोजिया वॉमिटिंग, किसी में भी बोल देते हैं बच्चे से वाइवा में तो। लेकिन एक एक्सेप्शन है, ये कौन से ड्रग्स के केस में ऐसा नहीं होगा, वो होगा एंटी इमेटिक्स। एंटी इमेटिक्स ऐसे ड्रग्स होते हैं जिनके केस में नोजिया और वॉमिटिंग नहीं होती। अब आप बोलेंगे नोजिया वॉमिटिंग एंटी इमेटिक्स के केस में क्यों नहीं होती, तो वो इस वजह से नहीं होती क्योंकि एंटी इमेटिक्स दिए ही जाते हैं नोजिया वॉमिटिंग के लिए। अगर वही नोजिया वॉमिटिंग कॉज कराने लगेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। दूसरा एक और एक्सेप्शन है, वो कौन सा है? एंटीसाइकोटिक्स।
एग्जाम्पल लिख देता हूं इसका, हेलोपेरिडोल। अभी हाल ही में स्टडीज़ में यह भी पाया गया है कि जो एंटी साइकोटिक ड्रग्स होते हैं इनकी एंटी इमेटिक प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। तो हमने क्या पढ़ा, ब्लड ब्रेन बैरियर क्या होता है, एक ऐसा बैरियर होता है जो कि कुछ चीज़ों को प्रिवेंट करता है ब्लड वो ब्रेन के अंदर जाने से और कुछ को बाहर ही रहने देता है, बैरियर की तरह काम करता है। कुछ एरियाज होती हैं जहाँ पर ब्लड ब्रेन बैरियर प्रेजेंट नहीं होता ब्रेन में, उन एरियाज को बोलते हैं सर्कमवेंट्रिकुलर ऑर्गन्स। इनमें ये सारे ऑर्गन्स आ जाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, C T Z, chemo receptor trigger zone, nausea vomiting में इन्वॉल्व होता है ये, और ज़्यादातर दवाइयों के नोजिया वॉमिटिंग के साइड इफेक्ट्स के कारण यही होता है। एक्सेप्शन हो जाते हैं एंटीमेटिक्स और एंटीसाइकोटिक ड्रग्स। अब दूसरे बैरियर को डिस्कस करते हैं। तो ब्लड प्लेसेंटल बैरियर दूसरा बैरियर है। ये क्या होता है, जैसा नाम से क्लियर है, ब्लड और प्लेसेंटा। जो भी माँ का ब्लड होता है, जब भी बच्चा अपने माँ के गर्भ में होता है यूट्रस के अंदर, तो वो प्लेसेंटा के थ्रू कनेक्टेड होता है यूट्रस से, उसका प्लेसेंटा चिपका होता है। तो जो प्लेसेंटल बैरियर होता है वो सेपरेट करता है माँ के ब्लड को और बच्चे के ब्लड को। तो ऐसे कौन कौन से ड्रग्स हैं जो प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाते या फिर कर लेते हैं, तो ज़्यादातर ड्रग्स होते हैं जो कि क्रॉस कर जाते हैं ऐसे, क्योंकि जो ड्रग्स भी नहीं करते हैं वो ज़्यादा समय तक अगर रहते हैं ब्लड के अंदर माँ के, तो चांसेस होते हैं वो भी क्रॉस कर जाएं कुछ ना कुछ पार्ट उनका। तो ऑलमोस्ट सारे ड्रग्स होते हैं जिनके पास पोटेंसी होती है ब्लड प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करने की। लेकिन अभी हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं इसको, क्योंकि अब जैसे कुछ ड्रग्स हो गए, इंसुलिन हो गया आपका, हेपेरिन हो गया, ये हैं, ये ब्लड प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाते, ये कुछ ड्रग्स हैं। लेकिन कुछ ड्रग्स जो क्रॉस कर पाते हैं उनका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, जो क्रॉस करते हैं वो कॉज कर देते हैं, जैसे कि टेरेटोजेनिसिटी। कुछ ड्रग्स होते हैं जो कि बीमारियों में दिए जाते हैं, टेरेटोजेनिसिटी कॉज कर देते हैं। टेरेटोजेनिसिटी क्या होती है? एबनॉर्मेलिटी इन द फीटस। जो भी बच्चा पैदा होने वाला है उसके अंदर एबनॉर्मेलिटी कर देना कुछ, उसे टेरेटोजेनिसिटी बोलते हैं। ऐसे ड्रग्स को बोलते हैं टेरेटोजेनिक ड्रग्स।
टेराटोजेनिक ड्रग्स। टेराटोजेनिक ड्रग्स इसका एग्जाम्पल एक है थैलिडोमाइड। थैलिडोमाइड जो ड्रग है नाइनटीन सिक्सटीज़ में बहुत पॉपुलर हुआ था और इसे दिया गया था, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है ये। तो इसने क्या कॉज किया, टेराटोजेनिसिटी। क्या टेराटोजेनिसिटी कॉज कर दी इसने? कॉज कर दिए फोकोमिलिया, एक कंडीशन है उसे कॉज किया फोकोमिलिया। इसमें क्या हुआ, जो बच्चा पैदा हुआ, जैसे कि ये मेरा हाथ है, ये मेरे जो लिम्स है, जो सारा ये जो हैंड है वो यहाँ पे अटैच हो गया ऐसे करके। जब बच्चा पैदा हुआ तो ये जो लिम्स का डेवलपमेंट था, लॉन्ग बोन्स का, ये उसमें हुआ ही नहीं। जो भी पैर थे उसके फीट्स थे वो डायरेक्टली एब्डोमेन से अटैच थे, और ये जो थे हैंड का डेवलपमेंट नहीं हुआ, जो भी ये हैंड थे वो डायरेक्टली यहाँ पे शोल्डर्स पे अटैच थे। इस कंडीशन को बोलते हैं फोकोमिलिया या फिर सील लाइक लिम्स, कुछ इस प्रकार से। तो ये सील की तरह दिख रही है ना, वो सील होती हैं, तो सील लाइक लिम्स हो गए थे इस ड्रग्स की वजह से। तो इसे तब क्या कर दिया गया था, बैन कर दिया गया था नाइनटीन सिक्सटीज़ में। तब से इसे क्या कर दिया गया था, बैन। लेकिन अब इसका ये बैन हटा दिया गया है। अब इसे देते हैं हम मल्टीपल माइलोमा के केस में। मल्टीपल, मल्टीपल माइलोमा के केस में अब थैलिडोमाइड अप्रूव हो गई है। लेकिन ये तो अंडरस्टूड है, प्रेगनेंसी के टाइम पे अगर किसी का मल्टीपल माइलोमा का ट्रीटमेंट चल रहा है तो थैलिडोमाइड्स नहीं देंगे। तो ये है अप्रूव किसके लिए हुई है अभी, मल्टीपल माइलोमा के लिए, ये बात याद रखने वाली है। तो हमने दो बैरियर वो कर लिए डिस्कस, एक था ब्लड ब्रेन बैरियर और दूसरा था ब्लड प्लेसेंटल बैरियर। तो अब बात करते हैं Volume of Distribution की। Volume of Distribution यानी कि कितने वॉल्यूम चाहिए हमें प्लाज्मा का एक पर्टिकुलर डोज को कंटेन करने के लिए, तो वो हो जाता है Volume of Distribution. इसका फॉर्मूला हो जाता है डोज एडमिनिस्टर्ड, इंट्रावीनस रूट से हमने कितनी डोज एडमिनिस्टर की ड्रग की और प्लाज्मा कॉन्सेंट्रेशन कितनी थी इनिशियली, तो उससे हमें पता लग जाता है कितना ड्रग डिस्ट्रीब्यूट हो गया टिश्यूज में। अब इसकी क्लिनिकल इंपॉर्टेंस क्या है वो एक बार समझते हैं। यहाँ पे मान लीजिए जैसे ये है लिवर, ठीक है, और यहाँ पे है टिश्यू कोई भी, आपका, या फिर मान लो ब्लड है, ब्लड वेसल है ये, हमने यहाँ पे कोई भी ड्रग दिया, मान लो मलेरिया का पेशेंट है या फिर किसी और डिसीज़ का भी हो सकता है, एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं क्योंकि आगे एग्जाम्पल मलेरिया का ही याद रखेंगे। क्लोरोक्वीन की जो Volume of Distribution होती है वो ज़्यादा हाई होती है इस वजह से। तो मैंने मान लिया किसी ड्रग को मुझे सौ मॉलिक्यूल चाहिए मारने के लिए किसी को, मैंने इनिशियली सौ मॉलिक्यूल दिए, वो चले जाएंगे टिश्यूज़ में, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। मैंने मान लो एक हज़ार दिए मॉलिक्यूल, एक हज़ार दवाई के मॉलिक्यूल दिए, उसमें से इसका Volume of Distribution बहुत हाई था, नौ सौ चले गए टिश्यूज़ में, सारे टिश्यूज़ में मिला के बॉडी के Volume of Distribution हाई था तो नौ सौ मॉलिक्यूल चले गए, बचे कितने, सौ। अब ये क्या करेंगे, ये फाइट करेंगे पैरासाइट से जो ब्लड में प्रेजेंट है उसे डिवीजन से रोकेंगे। तो फिर छः घंटे बाद इनका भी मेटाबॉलिज्म होना स्टार्ट हो जाएगा धीरे धीरे, थोड़ा जैसे जैसे टाइम आगे जाएगा। मान लेते हैं छः घंटे बाद इनकी डोज थी वो हो गई पचास या फिर पच्चीस मॉलिक्यूल ही बचे। फाइट करने के लिए हमें सौ चाहिए कम से कम, तभी इफेक्टिव काम कर पाएंगे। तो फिर यहाँ पे हमें फिर से डोज देनी पड़ेगी इस ड्रग की कुछ टाइम बाद। यहाँ पे कुछ टाइम था टी वन, तो इसी डोज को हम बोलते हैं लोडिंग डोज, लोडिंग डोज। और जो अफेक्ट लाने के लिए हमें जितनी ड्रग देनी गई, इनिशियल हाई कॉन्सेंट्रेशन जो हमें देनी पड़ी जिससे कि अफेक्ट आए ड्रग का, इसे हम बोलते हैं, इसे बोलते हैं लोडिंग डोज। ये यहाँ पे मैंने गलत बता दिया, इसे बोलते हैं मेंटेनेंस डोज, यानी कि मेंटेन करने के लिए उसका अफेक्ट कितनी डोज चाहिए उसे बोलेंगे मेंटेनेंस डोज। और इनिशियल हाई कॉन्सेंट्रेशन कितनी देर ड्रग की जिससे कि वो अपना अफेक्ट शो करने लगे, उसे बोलते हैं लोडिंग डोज। सबसे ज़्यादा क्लोरोक्वीन की हाईएस्ट Volume of Distribution होता है, कितना होता है, थर्टीन हंड्रेड। क्लोरोक्वीन का कितना होता है Volume of Distribution, thirteen hundred litre पर केजी। Vd क्या हो गया, मेन डिटर्मिनेंट हो गया किसका, लोडिंग डोज, लोडिंग डोज का, यानी कि कितनी डोज देनी पड़ेगी हमें, उसका डिटर्मिनेंट डायरेक्टली किस पर डिपेंड करेगा, Volume of Distribution पे। तो आज हमने क्या पढ़ा, आज के लेक्चर में थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। पहले हमने जाना भाई वो, वो क्या होता है, DISTRIBUTION क्या है। ड्रग पहुंच चुका था एब्जॉर्प्शन तक, हमारा एब्जॉर्ब होके ब्लड वेसल्स में, अब ब्लड वेसल से जा रहा है टिश्यूज में, बॉडी ऑर्गन्स के टिश्यूज में जो डिस्ट्रीब्यूट होता है, इसे एक पैरामीटर से हम मेजर करते हैं जिसे बोलते हैं अपेरेंट Volume of Distribution या फिर Vd।
ये Vd किस किस पर डिपेंड करता है वो फैक्टर्स पढ़े हमने, जिसमें कि पहला था हमारा Plasma Protein Binding, जितनी ज़्यादा Plasma Protein Binding होगी उतना कम Vd होगा। अगला फैक्टर हमने इसमें पढ़ा Blood Flow, जहाँ पे जिन ऑर्गन्स में Blood Flow ज़्यादा होगा वहाँ पे पीपीबी, वहाँ पे Volume of Distribution हाई होगा, और जहाँ पे कम होगा Blood Flow वहाँ पे Vd भी कम होगा। अगला फैक्टर हमने पढ़ा बैरियर, जिसमें पहला पढ़ा ब्लड ब्रेन बैरियर, उसमें हमने कुछ एरियाज जाने जहाँ पर प्रेजेंट एब्सेंट होता है BBB, वहाँ ड्रग्स आसानी से चले जाते हैं, जिसमें कि CTZ मोस्ट इंपॉर्टेंट था। फिर हमने उसके बाद पढ़ा ब्लड प्लेसेंटल बैरियर, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल पढ़ा टेरेटोजेनिक ड्रग्स का, थैलिडोमाइड का। उसके बाद फिर हमने अगला फैक्टर पढ़ा, अगला फैक्टर नहीं हमने पढ़ा फिर Volume of Distribution, ये उसका फॉर्मूला होता है कैलकुलेट करने का, और इसकी क्लिनिकल इंपॉर्टेंस क्या होती है, मेंटेनेंस डोज क्या होती है, लोडिंग डोज को क्या होती है, वो हमने पढ़ी। तो लोडिंग डोज क्या होती है, इनिशियल हाई कॉन्सेंट्रेशन ड्रग की कितनी दें जिससे कि वो अपना अफेक्ट शो करने लगे बॉडी में जाने के बाद। और मेंटेनेंस डोज क्या है, उसे पर्टिकुलर टाइम बाद कितनी डोज देनी पड़ेगी जिससे कि जो उसका अफेक्ट है प्लाज्मा में, जो उसका अफेक्ट है वो मेंटेन रहे, कम ना हो दवाई का असर, तो वो होती है मेंटेनेंस डोज। ये दोनों चीज़ क्लियर हो गई। तो हमने अभी तक पढ़ लिया DISTRIBUTION तक। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग, ADME, तो जिसमें ए हो गया, डी हो गया, एम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू वेरी मच।